It's a really sad news today because Rhea Chakroborty को बेल ग्रांट हो गई है। इसके जो लॉयर हैं सतीश मानशिंदे, उन्होंने ये कहा है कि जब आ, इसकी Sushant Singh Rajput केस की इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है फ्रॉम सीबीआई तो किसी और ऑर्गेनाइजेशन को ये अथॉरिटी नहीं है कि उसको अरेस्ट करे। सो, इसको दस शर्तों पे छोड़ दिया गया है जिसमें से कपल ऑफ़ शर्त ये है कि एक तो इसको एक लाख रुपए सबमिट कराने पड़ेंगे जो आपको और मुझे पता है कि वो है पीनट्स है ठीक है? आ, दूसरी चीज़ ये है कि ये हर एक दिन आके रिपोर्ट करेगी मुंबई पुलिस को। अब आपको और हमें ये पता है इजीली कि मुंबई पुलिस इसकी जेब में है, ठीक है? Can not leave the country so that's okay ये तो वैसे भी ड्रगर है, ये तो ड्रग्स बेच बेच के पैसे बना ही लेगी, ठीक है? Can not meet any other witness. This is so depressing for Sushant warriors because हम लोग इतनी मेहनत से उसके लिए फाइट कर रहे हैं कि उसको जस्टिस मिले। और यहाँ कहीं से कहीं होप ही नहीं है। अब आप, मैंने ये जो रेड में राउंड किया हुआ है, ये आप पढ़िए, उसमें लिखा हुआ है कि not to tamper with investigation और एविडेंसेस आपको लगता है जब ये जेल के अंदर थी, यार हम सबको पता है कौन है इसके पीछे। किसकी वजह से बिना गवर्नमेंट की हेल्प के कोई ड्रग, इतना बड़ा ड्रग रैकेट नहीं चल सकता, ठीक है? हमको ये भी क्लियरली पता है कि कुआन जो कंपनी है वो बेसिकली एक फसाड है मॉडल उसका, बाकी उसके पीछे क्या काम होता है बड़ी बड़ी एक्ट्रेस मिलके, दीपिका पादुकोण सारा अली खान, ये सब मिलके ड्रग्स बेचती हैं, ड्रग्स रैकेट में काम करती हैं, ये अंडरवर्ल्ड के लिए काम करती हैं, उनका ब्लैक मनी किस तरीके से वाइट करती हैं, हम लोगों को ईजिली पता है। बट वही चीज आप पीछे पलट के देखो तो ऐसा लगता है जैसे इस केस में एक्चुअली में कुछ हुआ ही नहीं है, ठीक है? लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए कहीं ना कहीं तक सीबीआई कर दी गई है, बट एनसीबी के यहाँ पे तो मुझे लग रहा है कि फैशन शो चल रहा है, every day top model, top actors, ये सब कुछ आ रहे हैं, कैटवॉक कर रहे हैं और थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन करके रिलीज हो रहे हैं। दीपिका पादुकोण का नेम आया, सारा अली खान का नाम आया, आ, आ, सिमोन खम्बाता का नाम आया और रकुल प्रीत का नाम आया। सब लोगों का क्लियर एविडेंट एविडेंस था उनके पास शो करने के लिए कि भाई ये ड्रग रैकेट से रिलेटेड है, सब चीज़ें हैं, और उनको छोड़ दिया गया। मतलब हो क्या रहा है, एक जो लॉ है वो कितना मजबूर हो सकता है यार कि आम बंदे को दिख रहा है कि ये सब इन्वॉल्व है। अब ये सब क्या कर रहे हैं, ब्लैक मनी को वाइट मनी करने की कोशिश कर रहे हैं। हमको पता है कि कौन किस, जब अंदर रह के कोई एविडेंस नहीं छुटा तो आपको क्या लगता है कि Rhea Chakroborty जब बेल पे बाहर जा रही है तो जो भी एविडेंसेस बाकी बचे होंगे उनको छोड़ देगी?
सीरियसली आपको पता है कि अभी साहिल चौधरी पकड़ा गया था, ठीक है? वो क्यों पकड़ा गया था? अभी तक वो सुशांत के बारे में बना रहा था, सब ठीक था, ठीक है? बहुत उसको सब्सक्राइबर्स मिले, बहुत लाइक मिले, बहुत लोगों ने उसको सराहा, सब कुछ किया। जितने भी ये यूट्यूबर्स हैं, जितने भी यूट्यूब पे जाके वीडियोस बनाते हैं, इन सब की बात मैं कर रही हूँ सुशांत के रिलेटेड केस में। अब साहिल से क्या गलती हो गई? उसने आदित्य ठाकरे की वो जो वीडियो बनाई जिसपे उसने बोला कि हाँ हूँ मैं आदित्य ठाकरे, हूँ मैं सीएम ऑफ महाराष्ट्र, करूँगा जो कर सकता हूँ, मैंने मारा है Sushant Singh Rajput को। उस एक वीडियो ने उसको ही ख़त्म कर डाला। अब आपने देखा है उसने क्या करा है?